वो वाला मीम नहीं है भाई, यहाँ पे क्या हो रहा है, वही वाला सीन ये सोलो सिकोवा और ये Roman Reigns ब्लड लाइन वाली स्टोरी में चल रहा है। क्योंकि कल हमने स्मैकडाउन में तो देखा कि सोलो सिकोवा कह रहा है कि ट्राइबल चीफ के कहने पे उसने किया है, लेकिन Roman Reigns तो वो ट्राइबल चीफ है ही नहीं। लेकिन उसके बाद अपनी इंस्टाग्राम की स्टोरी पे सोलो सिकोवा ने ये वाली फोटो डाली है, जहां पे आप देख सकते हो ये वही पिक्चर है जब Roman Reigns ने सोलो सिकोवा को हक किया हुआ था। तो अब इससे फैंस बहुत कंफ्यूज हो गए कि भाई हम तो ये सोच रहे थे कि ये पॉल हेमन को तो पता ही होता अगर ट्राइबल चीफ के ऑर्डर्स होते, और पॉल हेमन को पता नहीं है तो यानी कि ट्राइबल चीफ कोई और ही है। फिर वो सारी चीजें मैंने आपको बताया कि या तो वो सोलो सिकोवा है या फिर रॉक है या फिर कुछ तो ब्लड लाइन वर्सेस ब्लड लाइन वाली खिचड़ी पकड़ी है। लेकिन इस फोटो से मामला और भी ज्यादा जो है कंफ्यूजिंग है कि भाई करना क्या चाह रहे हो तुम। अब मुझे शायद ऐसा लग रहा है कि ये सोलो सिकोवा ने फोटो इसीलिए डाली है कि फैंस कुछ और सोचें लेकिन उनका कुछ और प्लान है। बाकी आप बताओ आपको क्या लग रहा है इस फोटो को देख के।
Okay, hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter.
Welcome है गाइस आपका वॉइस ऑफ रेसलिंग के एक और नए एपिसोड में। संडे आप आज तो आपको लोगों को हैप्पी संडे। आज अपना मस्त आराम से चिल रिलैक्स करो, अगर बाकी सारे दिन आपके होते हैं बिजी। और Roman Reigns की जो ट्विटर की बायो है वो हो चुकी है अपडेट, और ये देख के थोड़ा सा दिल तो टूट रहा है क्योंकि इससे पहले वाली बायो में Roman Reigns का लिखा होता था undisputed WWE universal champion, eight time WrestleMania main event, और अब जो अपडेटेड है वहां पे ध्यान से देखना द ट्राइबल चीफ भी लिखा है और the head of the table भी लिखा है, और साथ में जो आठ बार का रेसलमेनिया मेन इवेंट था वो नौ बार का रेसलमेनिया मेन इवेंट उनका हो चुका है। तो इससे Roman Reigns ने मतलब चैंपियनशिप वाला जो टैग है वो तो हट गया, लेकिन स्टिल ट्राइबल चीफ और हेड ऑफ द टेबल उन्होंने मेंशन किया। मैंने आपसे बोला भी था कि Roman Reigns भले ही हार गया, इसका मतलब ये नहीं कि ट्राइबल चीफ का उसका स्टेटस खो गया है, क्योंकि वो बिना चैंपियनशिप के भी ट्राइबल चीफ, और यहाँ से वाली बात जो है वो कंफर्म हो गई है। अब तो बस इंतजार ही है Roman Reigns के रिटर्न का, और रिटर्न के बारे में थोड़ी देर में भी बात करेंगे। लेकिन नेक्स्ट बात करते हैं Roman Reigns के ही भाई Dean Ambrose या फिर जॉन मॉक्सली के बारे में। तो Dean Ambrose इस प्रोफेशनल रेसलिंग की पूरी इंडस्ट्री में पहले ऐसे सुपरस्टार बन चुके हैं जिन्होंने WWE चैंपियनशिप भी जीती है, वर्ल्ड चैंपियनशिप, AEW की वर्ल्ड चैंपियनशिप भी जीती है, और अभी एनजेपीडब्ल्यू में जाके उन्होंने एनजेपीडब्ल्यू की जो वर्ल्ड चैंपियनशिप है उसको भी जीत लिया है, आईडब्ल्यूजीपी चैंपियनशिप जिसको वो कॉल करते हैं, और ये पहले सुपरस्टार बन चुके हैं ऐसा करने वाले। तो जो Dean Ambrose या जॉन मॉक्सली के अंदर चुल है ना अलग अलग शोज में जाके कंपीट करने की, WWE से बाहर एक्सप्लोर करने की, उन्होंने एटलीस्ट Dean Ambrose को पहला सुपरस्टार बना दिया है जिसने तीनों वर्ल्ड टाइटल जीते हुए हैं। वैसे AEW कंपनी के टाइटल को इतनी वैल्यू थी या फिर नहीं, लेकिन हाँ यस आईडब्ल्यूजीपी जो टाइटल है वो बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल है, क्योंकि जापान में जो रेसलिंग का सीन है वो बिल्कुल ही अलग है। वो उसको एक धर्म, एक रिलीजन की तरह देखते हैं, बिल्कुल बिजनेस की तरह ज़्यादा नहीं देखते, मतलब देखते हैं और नहीं देखते। इसी की वजह से आप देखते भी हो कि वो WWE जैसे उतने ग्रो नहीं करते, क्योंकि WWE के ज़्यादातर डिसीजंस हैं वो बिजनेस ड्रिवन होते हैं। अब भैया हमारे तो Dean Ambrose आपसे ये उम्मीद है दोबारा से आओ जरा WWE में और एक बार और टाइटल जीतो ये, तब हम भी माने कि हाँ भैया चलो कुछ है कर रहे हैं अच्छा अच्छा काम। इसके बाद बात करते हैं हम शेमस के बारे में, और शेमस को के बारे में WWE ने ऑफिशियली अनाउंस कर दिया है कि अगला जो मंडे नाइट रॉ का एपिसोड होने वाला है मॉन्ट्रियल से, वहां पर शेमस अपना रिटर्न करने वाले हैं। और जिस तरीके से रीपैकेज किया गया है शेमस को, इस बार शेमस को भारी में लेने की जरूरत है, मतलब हल्के में लेने की जरूरत नहीं है। और वैसे तो रीपैकेजेस पहले भी हमने WWE में देखे हुए हैं, लेकिन वो विंस के टाइम में थे और ट्रिपल एच जब कुछ ऐसा करते तो ऐसा लगता है हाँ भैया बंदा अब इन्वेस्टेड है। तो इस बार उम्मीदें ज़्यादा हैं शेमस से, लेकिन हाथ जोड़ के गुजारिश है, गुजारिश है हंटर साहब आपसे कि आप जो शेमस का पुराना वाला म्यूजिक है वो लेके आ जाना, क्योंकि उससे फिर हमको थोड़ा कनेक्ट करने में और भी ज़्यादा आसानी होगी। नेक्स्ट बात करते हैं the beast incarnate Brock Lesnar के बारे में। और इतनी जोश, जो, जोर जान लगा के इसलिए बोला क्योंकि गुड न्यूज़ है उनके बारे में। अभी कुछ दिन पहले मैंने आपको बताया था रेसलमेनिया के बाद वाली वीडियो में कि जो ब्रॉक लेसनर हैं उनके बारे में ट्रिपल एच ने ये बोला कि ब्रॉक बीइंग ब्रॉक, ऐसा तो कुछ है ही नहीं, ब्रॉक लेसनर सिर्फ अपने घर पर है, वो अपना टाइम एंजॉय कर रहा है जैसे ब्रॉक हमेशा करता। कुछ ऐसा अलग से उन्होंने बोला नहीं कि जैसे ये केस हो गया, ये कांड हो गया, इसकी वजह से ब्रॉक नहीं आ रहा। और अब WWE जो अभी वीडियो भी डाली उन्होंने यूट्यूब चैनल पर, Roman Reigns के सारे मैचेस प्लेलिस्ट वाली पूरी वीडियो डाली है, यहाँ पे स्पेशली ब्रॉक लेसनर को अलग से वो दिखा भी रहे हैं। अब लोग कह रहे थे कि क्रिस बेनवा वाली ट्रीटमेंट उनको मिलेगी कि उनके बारे में बात ही नहीं की जाएगी, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है भाई, ब्रॉक लेसनर को बिल्कुल खुला जिंदा दिखा रहे हैं ऐसे। और मैं पता क्या फील कर रहा हूँ इसके बारे में, मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ तो हुआ था, कुछ तो ऐसा हुआ था जिसकी वजह से ब्रॉक लेसनर को WWE अवॉइड कर रही थी बिल्कुल अचानक से, भाई गेम से हट गए। वरना तो ट्रिपल एच ने इन बातों को क्लियर तो नहीं किया, शायद किसी ने जाके पूछा नहीं उनसे, और इसीलिए क्योंकि फिर अगली बार उनको प्रेस कॉन्फ्रेंस में नहीं आने देते। लेकिन उतना मामला जो पहले बेकार था अब कुछ शिफ्ट ये कर रहा है, और इसीलिए मैंने सुना भी था कि अब WWE में डिस्कशंस हो रहे हैं ब्रॉक लेसनर को वापस लाने के लिए। लेकिन फिर मुझे ऐसा लग रहा है कि इसका मतलब ये नहीं कि ब्रॉक लेसनर बहुत जल्दी आने वाले, कुछ तो है पंगा, अब इसके बारे में खुल के बात नहीं की जा रही। लेकिन अच्छी बात यह है कि चलो मामला सही ट्रैक पर है, धीरे धीरे आगे चलते चलते ब्रॉक लेसनर का जो रिटर्न है वो WWE में दिखाई होता हुआ दिख रहा है। जो एक टाइम पर ऐसा लग रहा था कि जो सारे दरवाजे हैं पूरी तरीके से बंद हो चुके हैं। दरवाजे तो बंद हुए हैं विंस मैकमैहन के लिए, क्योंकि विंस मैकमैहन के टीकेओ में जो शेयर्स हैं अब वो भी सारे सेल पे जा चुके हैं। आठ मिलियन के आसपास टीकेओ के वो जो शेयर है उसको होल्ड करते हैं, लेकिन सारे के सारे वो ऑन सेल हैं, और जैसे ही वो बिक गए तो यानी कि जो पूरा पत्ता है विंस का वो कट जाएगा टीकेओ से, मतलब कुछ नहीं रहेगा। अभी तो जैसे शेयर्स हैं कुछ भी नहीं रहेगा लिटरली, और विंस बिल्कुल WWE के प्रोडक्ट से अलग, वैसे तो ऑलरेडी हो चुके हैं, सिर्फ अभी उनके पैसे लगे हुए हैं कंपनी में, तो जैसे ये हट जाएंगे तो फिर इसका मतलब विंस का कोई रिश्ता नाता नहीं है WWE से, ना टीकेओ से, और वैसे भी अब तो उनको भाव भी नहीं दे रहा कोई WWE में उनके कांड होने की वजह से, और अपनी इमेज को बचाने की वजह से टीकेओ एंडेवर बिल्कुल भी नहीं चाहेगा कि वो विंस के साथ अपने नाम को एसोसिएट करे, और इसीलिए उन्होंने उनको अलग भी किया था। तो ये भी दिन आ गया भाई, आज से चार साल पहले तो ये सोच पाना ही इम्पॉसिबल था, लेकिन आज वो सारी जो चीज़ें हैं वो हो चुकी है पॉसिबल। क्या WWE ने undisputed WWE universal championship के नेम को चेंज कर दिया है? वेल मुझे तो अभी भी यही बोलने की आदत है, लेकिन अब आपने स्मैकडाउन पे भी नोटिस किया होगा खुद कोडी रोड्स को बोलते हुए कि वो उसको अनडिस्प्यूटेड WWE championship बोल रहे हैं, वो जो यूनिवर्सल चैंपियनशिप वाला नाम है उसको हटा दिया गया है। तो इसका मतलब अब इस टाइटल को आपको अनडिस्प्यूटेड WWE championship ही बोलना पड़ेगा। तो इसका मतलब अब आपको इस टाइटल को अनडिस्प्यूटेड WWE championship ही बोलना पड़ेगा। और मेरी एक बोल्ड प्रेडिक्शन और है, कुछ टाइम बाद ही अनडिस्प्यूटेड भी हट जाएगा और जो नाम है वो सिर्फ WWE championship रहेगा। और मैं बहुत बार बोलता हूँ भाई WWE ये वाली जो नई वाली है ये मार्केटिंग के हिसाब से, अपने प्रोडक्ट को फैलाने के हिसाब से बहुत सोचती है। तो अनडिस्प्यूटेड वाला टैग थोड़ा सा कंफ्यूजन क्रिएट करता है थोड़े कैजुअल लोगों में कि अनडिस्प्यूटेड क्या है, तो सिंपली उसको नाम ये डब्ल्यू डब्ल्यू चैंपियनशिप ही कर देंगे और यूनिवर्सल चैंपियनशिप को हो गया टाटा और गुड बाय। लेकिन हो सकता है इन फ्यूचर जाके उस टाइटल को दोबारा से लेके आ जाए, क्योंकि ये टाइटल के साथ भसड़ मचाने में डब्ल्यू डब्ल्यू हमेशा नंबर वन रहती है, चाहे किसी के भी अंडर में डब्ल्यू डब्ल्यू चल रही हो। बिगी के बारे में गाइस एक बहुत ही सैड न्यूज़ है और ये देख के सुन के तो बहुत ज़्यादा ही दिल टूट गया। बिगी ने क्या ट्वीट किया आप देख सकते हो यहाँ पे, वो बता रहे हैं कि उनका जो सी वन है वो हील हो चुका है। ये अपने नेक की बात करें, आपको पता है ये अलग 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 जो है पार्ट्स में होता है, पार्ट्स में क्या मतलब बोन्स जो कनेक्ट होते हैं हमारे। तो उन्होंने ये बोला कि मैं मेडिकली क्लियर नहीं हूँ अभी भी और शायद कभी भी नहीं होऊंगा, ऐसा करके उन्होंने जो लिखा भाई सब लोगों के दिल ही टूट गए। बट वो फिर भी ये कह रहे हैं कि चलो वो बिना किसी दर्द में है और अपनी हेल्दी लाइफ को जी रहे हैं। इसका मतलब बिगी हो तो चुके हैं ठीक, लेकिन रेसलिंग रिंग यानी रेसलिंग शेप में आने के लिए अभी भी उनको क्लियर नहीं किया गया और शायद वो कभी क्लियर होंगे भी नहीं। और ये भाई बहुत बुरा है क्योंकि बिगी बहुत ज़्यादा पोटेंशियल रखते हैं। अरे इतना छोड़ो भाई, न्यू डे का कितना इंपॉर्टेंट पार्ट है वो, तो ऐसे सुन के बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। मैं कई बार अपनी वीडियोस बोलते हुए भाई कुछ भी हो जाए लेकिन किसी को इंजरी की वजह से टाइम ऑफ ना लेना पड़े, और टाइम ऑफ तो छोड़ो भाई, यहाँ पे बंदे का करियर ही पूरा दाव पे लग गया है, तो अब क्या ही कर सकते हैं। मतलब इसमें अब बस कुछ दुआएं और कुछ प्रेयर्स या कुछ प्रार्थना करो तो शायद बिगी के लिए कुछ अच्छा हो जाए। बट होपफुली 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 एक दिन बिगी ज़रूर वापस आ रहा है, क्योंकि ये जो डब्ल्यू डब्ल्यू के सुपरस्टार्स होते हैं इनके अंदर जो इनके अंदर जो जोश होता है वो इनको पुश कर देता है नेक्स्ट लेवल तक। और आपको पता है कई सुपरस्टार जो रिटायर हुए हैं वो वापस भी आए आए हैं इंजरी इंजरी की वजह से जिन्होंने रिटायरमेंट करती, मुझे नाम बताने की जरूरत नहीं है, नहीं आपको पता बहुत सारे ऐसे नाम नाम हैं। कोडी रोड्स ने एक बड़ी क्यूट सी पिक्चर शेयर करी अपने ट्विटर अकाउंट पे, जहां पे आप देख सकते हो कि कोडी रोड्स की जो डॉटर है उन्होंने उस टाइटल को पकड़ा हुआ है। और देखो भाई ये टाइटल सही में बहुत बड़ा होता है, मतलब ये ऐसे सुपरस्टार्स के पास से छोटा लगता है लेकिन जब ये एक्चुअल में किसी रियल इंसान के पास होता है तो वो बहुत ज़्यादा बड़ा है और भारी भी है। और यहाँ पे तो पूरी जो उनकी डॉटर है वो ढकी गई है इससे, और इस पर इवन लोगों का रिएक्शन भी बहुत तगड़ा भाई, एक लाख के आसपास लाइक्स आ चुके हैं इस पर। तो कोडी रोड्स का चैंपियन बनने के बाद रेसलमेनिया में जीतने के बाद भी जो फैंस का सपोर्ट है वो स्टिल मैं कह सकता हूँ उनके साथ वैसा ही बरकरार है। अभी ऐसा तो नहीं फील हो रहा कि लोग उनके ऊपर टर्न कर रहे हैं, और होपफुली ना भी हो। और मैं ये भी कहूँगा कि स्टोरी लाइन को इंटरेस्टिंग भी रखना, वरना फिर फैंस को ज़्यादा देर नहीं लगेगी कोडी रोड्स के ऊपर जो है टर्न मारने, वो कहेंगे चल ठीक है भाई कोडी तो चैंपियन बन गया और हम तेरे साथ नहीं, अब जल्दी से लाओ दूसरे चैंपियन को या फिर दोबारा से बनाओ रोमन को नया चैंपियन। नेक्स्ट बात करते हैं सेथ रॉलिंस की पिक्चर के बारे में भाई। और देखो ये फोटो कितने सारे इमोशंस बयां करती है। जो लोग स्पेशली ये बोलते हैं ना कि अरे डब्ल्यू डब्ल्यू तो फेक है, ये तो स्क्रिप्टेड है, इसमें ये है वो है, ये देखो भाई कैसे अपनी पूरी जी जान लगा देते हैं। और सेथ रॉलिंस का ये हक बिल्कुल मुझे ऐसी फील दे रहा है जैसे कि एक बेटा अपने पापा को हक कर रहा है। एंड अगर डब्ल्यू डब्ल्यू में देखा जाए तो सच सच में सेथ रॉलिंस के जो पापा हैं वो वाला टैग ट्रिपल एच को मिलना चाहिए। इवन खुद सेथ रॉलिंस भी इस बात को एडमिट करेंगे जिस तरीके से उनके मेंटोर रहे हैं और जो परफॉर्मेंस उन्होंने दी उसके लिए भाई तारीफें करनी बनती है, और इसलिए ये जो इमोशन है वो निकल रहे हैं। इवन Roman Reigns की भी पिक्चर आई है और ये रेसलमेनिया की नाइट टू के बाद हारने के बाद वाली पिक्चर ही है। यहाँ पे आप देख सकते हो Roman Reigns और रॉक एक दूसरे को हक कर रहे हैं, और हक करने के साथ साथ Roman Reigns के चेहरे पर एक वाली स्माइल भी है, और ये वाली स्माइल Roman Reigns की हर जगह दिख रही है।
जहाँ पे ऐसा लग रहा है कि भाई चलो मैंने अपना एक बहुत बड़ा टास्क है उसको सक्सेसफुली कंप्लीट कर दिया और ये उसके बाद की खुशी है। तो इन्होंने तो भाई रेसलमेनिया को बहुत अच्छी तरीके से ना सिर्फ एंजॉय किया बल्कि जैसा इन्होंने प्लान सोचे थे उस हिसाब से एग्जीक्यूट भी किया और इसी वजह से आप कह सकते हो कि जो रेसलमेनिया है वो greatest WrestleMania of all time and साथ में WWE के लिए बेस्ट रेसलमेनिया भी रही है हर मामले में, चाहे स्टोरी लाइन की बात करो या फिर चाहे पैसे की बात करो। इवन एक वीडियो और है जहां पे आप देख सकते हो रैंडी ऑर्टन जब रैंप से जा रहे हैं तो वो ऐसे करके अपनी अपनी चेस्ट को ऐसे ऐसे कर रहे हैं, मतलब थपथपा रहे हैं, स्ट्रोक कर रहे हैं, जो भी बोल रहा हूँ आपको। तो ये Roman Reigns को देख के ही उन्होंने किया ऑब्वियसली, क्योंकि उनको पता है कि कैमरास चल रहे होंगे, वो कैप्चर ना हो जाए। लेकिन रैंडी ऑर्टन भी एक्नॉलेज कर रहे हैं Roman Reigns को उनके इस रेन के लिए। तो हर जगह ही Roman Reigns को बहुत अप्रिशिएट किया जा रहा है और अब रेन उनका एंड भी हो चुका है, तो लोगों के लिए जो रिस्पेक्ट है Roman Reigns के लिए वो और भी ज्यादा बढ़ गई और ये देख के अच्छा भी लग रहा है। रॉक ने रेसलमेनिया में एक मैच क्या करके दे दिया भाई, हर जगह हर तरीके से अलग अलग तरीके से, पता नहीं रॉक ही क्यों नजर आ रहे हैं। ये एक छोटी सी वीडियो आई है जहां पे रॉक ने लिटरली उस रेफरी को थप्पड़ मार के बोला वेकअप, चल भाई जाग, और उसने अंदर पिन करने के लिए रेफरी को भेजा गया जल्दी जाके पिन कर, एंड ऑब्वियसली उस पर जो है किक आउट हो जाता है। बड़ी फनी सी वीडियो लगी कि कैसे रॉक ने लिटरली यार क्या कर रहा है, थप्पड़ मार के उसे अंदर किया। तो ये होता है बंदे का कैरेक्टर में घुसना पूरा, और क्योंकि रॉक बॉस भी है तो उनको फ्रीडम भी है, कोई बोल नहीं सकता उन्होंने भाई ये क्या कर दिया उन्होंने, पता है वो जो कर रहे हैं वो अपनी कंपनी के लिए, उनके खुद के धंधे के लिए है, तो अपने धंधे पे तो कोई ऐसा कुल्हाड़िया लात मारेगा नहीं। तो ये होता है भाई बॉस होने का फायदा कि हाँ भाई अपने हिसाब से कर सकते हैं, लेकिन उस बॉस के स्टेटस पर पहुंचने के लिए भी आपको फाइनल बॉस बनना पड़ता है। सीएम पंक के बारे में कल मैंने आपको बताया था कि केज फाइट फ्यूरी चैंपियनशिप के लिए वो कमेंट्री कर रहे थे, और ये मैंने आपको बताया था स्मैकडाउन के टाइम पर भी वो कमेंट्री कर रहे थे, जो कि एक बिग डील है कि WWE उनको अलाउ कर रही है, और यहाँ से उनकी फोटो भी आई है और क्लीन शेव हो चुके हैं भाई सीएम पंक। और अभी WWE ने जो ड्राफ्ट के शो, दोनों शो हैं रॉ और स्मैकडाउन के लिए, उसके लिए भी उनको एडवर्टाइज किया है। तो लोग कह रहे हैं अरे भाई क्लीन शेव वाला पंक आ रहा है, और यूजुअली लोगों के मिक्स्ड रिएक्शन रहते हैं इस पे कि किसी को तो तगड़ी वाली वाइब आती है और किसी को बहुत बेकार वाली। आप किस में से वैसे आपको शेव पंक ज़्यादा पसंद है या फिर उनकी होनी चाहिए बियर्ड? जैसा मैंने बोला थोड़ी देर पहले Roman Reigns के रिटर्न के ऊपर भी आएंगे, तो करंटली मैं जो आपको बता रहा था कि समर स्लैम से पहले वाले स्मैकडाउन के शो के लिए वो हैं, उसके बाद WWE ने वहां से भी उनको निकाल दिया। लेकिन WWE के प्लान्स में क्या चल रहा है, WWE के प्लान्स में इस समय तो कोई टाइमलाइन ऐसी नजर आ नहीं रही Roman Reigns के रिटर्न के लिए। कुछ टाइम पहले वो शेड्यूल्ड थे समर स्लैम का पार्ट होने के लिए, लेकिन इस पॉइंट पर तो फिलहाल ऐसा कुछ भी नहीं है। अब इसका मतलब ये नहीं कि वो समर स्लैम में नहीं आएंगे, इसका मतलब हो सकता है समर स्लैम में भी आए और उससे पहले भी आ जाए, लेकिन करंटली ऐसा कुछ प्लान्स में आया नहीं। जैसे WWE पहले से सोच के चलती है ना, तो शायद WWE खुद अभी देखेगी ब्लड लाइन की स्टोरी कैसी चल रही है और जहां पर उनको जरूरत होगी वो Roman Reigns को डालें। पर्सनली मैं ये, मैं तो ये बोलूंगा, इवन Roman Reigns के फैंस जितने भी हैं, मैं तो यही चाहूंगा कि आराम से टाइम ले लो भली Roman Reigns को लाने के लिए, लेकिन जब लाओ तो ऐसे लाओ कि भाई लगे कि कोई रिटर्न हुआ है, क्योंकि ये WWE के बड़े रिटर्न्स में से एक तो जरूर होने वाला है, इस बात में कोई भी शक नहीं है। क्योंकि जैसे Roman Reigns टाइटल हारे हैं, कमबैक जब उनका रिटर्न होगा तो ऑब्वियसली भाई वो बिग डील है, चाहे वो किसी भी तरीके से आए। तो अगर उसको और बढ़िया तरीके से एग्जीक्यूट कर दे तो जो बिग रिटर्न वाली फील है वो मेगा मैसिव रिटर्न वाली फील में बदल सकती है। आपका क्या सोचना है इसके बारे में? नेक्स्ट बात करते हैं हम ये Tama Tonga के बारे में। आपने मेरे से बहुत क्वेश्चन पूछा भाई ये क्या है Tama Tonga, Tama Tonga का रिलेशन कैसे है? तो ये मैंने अपनी पहले वाली वीडियोस के अंदर आपको बताया हुआ, एक पूरी ब्लड लाइन की वीडियो तो है जहां पर मैंने पूरी समोअन फैमिली को एक्सप्लेन किया, आप लोग उसे जाके देख सकते हो। लेकिन Tama Tonga के बारे में खुद लेंसे एनवाई ने यह बताया कि हाकू जिनको वो मानते हैं कि वो उनकी फैमिली में बिलोंग करते हैं, ब्लड से उनका कोई रिलेशन नहीं है। और ये हाकू और रिकिशी वाली तो कहानी पहले भी थी, और हाकू के ही बेटे हैं Tama Tonga, और क्योंकि ये एक स्पेसिफिक एरिया से आते हैं, एक, एक रीजन से आते हैं, तो इसीलिए उन सारे लोगों को ये एक ही फैमिली का पार्ट मानते हैं। ऐसा नहीं है कि ये एक्चुअल में ब्लड से रिलेटेड है, जैसे कि ये सोलो सिकोवा रिलेटेड हैं और जे ऊसो Roman Reigns से रिलेटेड है। वैसे तो रॉक भी रिलेटेड नहीं है, तो आप वो ब्लड लाइन वाली वीडियो जाके देख सकते हो। तो ऐसे रिलेशन है, तो ज़्यादा कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। बहुत सारे लोगों का नाम भी अजीब लग रहा है, भाई Tama Tonga ये कैसा नाम है, तो इसी नाम के साथ भाई उन्होंने अपना पूरा रेसलिंग करियर वो बहुत टाइम पहले से कंप्लीट कर रहे हैं, और वो Roman Reigns के बारे में पहले बहुत सारी बातें भी बोल चुके हैं। वैसे अगर आप दो हज़ार अट्ठारह उन्नीस चैनल को देख रहे होगे तो, तो ये स्टोरी है इसके पीछे की। बाकी अब तो पूरी नए फ्रेश स्टार्ट है, पुराना क्या आगे पीछे उसका कोई लेना देना नहीं है, अब नई ब्लड लाइन की स्टोरी शुरू हो रही है। और ये भी बताता हूँ कि भाई आज दिन में भी एक वीडियो आने वाली है, तो उसके लिए भी स्टे ट्यून्ड। आज की नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी है Roman Reigns और Sami Zayn के REUNION के बारे में। शायद WWE की हिस्ट्री के टॉप फाइव या top ten moments, emotional moments, wholesome moment, best moment में से एक हो सकता है जब ये दोनों एक साथ होंगे। अब ये होने कैसे वाला है आपको बताइए। ऑलरेडी रूमर स्पेकुलेशन सब चल रही है कि Roman Reigns वापस आएंगे तो वो जिमी और जे उसो के साथ होने वाले हैं, और इस बार ये बेबी फेस वाला Roman Reigns का रन होगा। कल दिन वाली वीडियो मैंने इसको और अच्छी तरीके से एक्सप्लेन किया है। तो ऑब्वियसली एक पॉइंट पर WWE Sami Zayn को भी दोबारा से ब्लड लाइन में ऐड करने ही वाली है, क्योंकि आपको पता है ब्लड लाइन की कहानी अलग, लेकिन Sami Zayn की टाइम पर ब्लड लाइन की कहानी बिल्कुल ही अलग थी। और मैं सही बताऊं उस टाइम पर मैंने शायद सबसे ज्यादा स्टोरी वाइज चीजों को एंजॉय किया था। मतलब रॉक आया तो वो भी बहुत बड़ी बात है कि भाई सारा धमाका और हेडलाइंस ही हो गया, लेकिन एक्चुअल में अगर स्टोरी की तरह देखो कि चलो रॉक के तो बिग स्टार वाली फील देते इसलिए वो जो भी करे तो स्पेशल हो जाता है, लेकिन अगर स्टोरी के हिसाब से देखें तो जो Sami Zayn के टाइम पर हो रहा था वो भाई एक्सेप्शनल था। तो ये चीज WWE जब दोबारा करेगी, Sami Zayn as baby face, Roman Reigns और जे जिमी की टीम में आएंगे, जो कि एक पॉइंट पर होने की पॉसिबिलिटी बहुत ज्यादा है एंड ऑब्वियस है बहुत ज्यादा कि WWE क्यों ना करे, तो वो एक बहुत ही ज्यादा मस्त मूवमेंट होने वाला है। कहाँ भाई हम सोच रहे थे Roman Reigns हार गए हैं, अब तो ठीक है चलो ब्लड लाइन का चैप्टर एंड, अब Roman Reigns अपने अलग ही मिशन पर निकलेंगे। लेकिन ट्रिपल एच ने बोला था Roman Reigns ऐसी स्टोरी लाइन में जाने वाला है जो कि बिल्कुल नए दरवाजे खोलेगी और वो होल न्यू लेवल पर होगी, और वो बात में अब बहुत सारा सारी जो है सच्चाई भी होती हुई नजर आ रही है मुझे अभी से। ये वीडियो गाइस अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो ऐसी वीडियोस के लिए, और तब तक फिर लेते रहो जिंदगी के मजे।